Hello traders, welcome to my channel price action matter. And दोस्तों अभी हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं प्लाईवुड सेक्टर के कुछ स्टॉक्स को, जिसमें हमें एक अच्छा मंथली ब्रेकआउट आता हुआ दिख रहा है। एंड साथ ही साथ दो और भी स्टॉक हैं जिसको हम लोग यहाँ पे देखेंगे। एंड अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को आप विजिट कर सकते हैं। एंड अगर आपकी ट्यूनिंग मेरे साथ बनती है, आपको कुछ सीखने को मिलता है तो ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। एंड अभी एनालिसिस शुरू करते हैं। एंड इससे पहले भी आ, कल मैंने यहाँ पे आपको ये वीडियो डाला था, वीकली ब्रेकआउट के कुछ स्टॉक्स हैं, इसको भी आप जाके देख सकते हो। एंड यहाँ पे आप देखोगे तो सबसे पहले हम लोग Greenply इंडस्ट्री की बात करेंगे। तो ये देखिए मंथली टाइम फ्रेम में है। एंड यहाँ पे आप देखोगे ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आप देखोगे 2017 में ये स्टॉक यहाँ पे ट्रेड कर रहा था। एंड कहीं ना कहीं ये सात साल बाद अपने इस लेवल को ब्रेक किया है, ठीक है। तो ये जो लेवल दोस्तों ब्रेक हुआ है एंड कहीं ना कहीं यहाँ पे देखोगे वॉल्यूम पार्टिसिपेशन भी अच्छा है। एंड एक अच्छे वे में इसने एक प्रॉपर टाइम लेके यहाँ पे एक ब्रेकआउट दिया है। एंड आरएसआई आप देखोगे ऑलरेडी ही यहाँ से शूट कर चुका है, तो that means कि यहाँ से एक अच्छा मोमेंटम आ सकता है। अगर इसके स्टॉक के टारगेट्स की बात करें तो कम से कम वन थाउजेंड तक ये स्टॉक हमें इन फ्यूचर जाता हुआ दिख सकता है। बट यहाँ पे क्योंकि ये मंथली टाइम फ्रेम है तो दोस्तों यहाँ पे ये टाइम भी ले सकता है। ऑलमोस्ट आप देखोगे डेढ़ से दो साल ये ले सकता है। एंड अगर मोमेंटम अच्छा रहा तो शॉर्ट टर्म में ये सेवन हंड्रेड तक स्टॉक तो जा ही सकता है। तो ये हमारा यहाँ पे एक व्यू निकल के आ रहा है मंथली से। एंड इसको अगर हम लोग एक बार वीकली में देखेंगे तो क्या हम लोग देख सकते हैं। देखिए आप वीकली में भी स्टॉक जो है काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग वे में ही ऊपर जाता जा रहा है। एंड यहाँ पे क्रॉसओवर हुआ था, ये एक अच्छा एंट्री होता है। एंड इसके ऊपर मैंने एक वीडियो भी बनाया है, तो वो भी आप जाके देख सकते हो मेरी प्लेलिस्ट में। एंड उसके बाद में दोस्तों आप देखोगे कि यहाँ पे जब ये ब्रेकआउट इस स्टॉक ने किया है तो इस पर्टिकुलर जगह पे आप देखोगे कि इसने खुद को होल्ड किया है एंड फिर एक ब्रेकआउट दिया। तो ये काफ़ी अच्छी एक एंट्री मेरे हिसाब से है। एंड यहाँ पे अगर कोई भी एंट्री लेता है तो एटलीस्ट एटलीस्ट अगर अगर छोटे टारगेट्स सॉरी छोटे स्टॉप लॉसेस की बात करें तो आप इस स्विंग के नीचे भी स्टॉप लॉसेस को रख सकते हो। एंड uh, नहीं तो आप ये ट्वेंटी ई एम ए के नीचे ही अपने स्टॉप लॉस रखो। एंड अगर बड़े टारगेट आप प्लान कर रहे हो तो उस हिसाब से, जिस हिसाब से आपका रिस्क रिवॉर्ड रहेगा उस हिसाब से आप अपनी एंट्री प्लान कर सकते हो। एक अच्छा यहाँ पे स्विंग ट्रेड आपको मिल सकता है, क्योंकि कंटिन्यूएशन में स्टॉक अच्छा मोमेंटम दे भी देते हैं। एंड यहाँ पे देखोगे डेली टाइम फ्रेम में भी स्टॉक जो है किस तरीके से यहाँ पे आप लोगों को एक एंट्री दिया था। एंड उसके बाद से देखिए स्टॉक एक अप ट्रेंड में है। एंड हम लोगों ने भी इसको अपने एनालिसिस में शेयर भी किया था पहले। एंड यहाँ पे आप देखोगे कि जैसे वीकली में क्योंकि कंसोलिडेशन था, सेम यहाँ पे आप देखोगे आपको डेली में भी एक कंसोलिडेशन दिखा। एंड यहाँ पे higher highs and higher sorry higher lows का जो पैटर्न था वो यहाँ पे बनता रहा। एंड उसके बाद में एक ब्रेकआउट है। तो मेरे हिसाब से दोस्तों जैसे ही अब ये स्टॉक अपने चार सौ दस के लेवल के ऊपर निकलता है, आप यहाँ पे एक एंट्री ले सकते हो। एंड अपने स्टॉप लॉसेस ये जो स्विंग है आपका थ्री थर्टी फोर इसके अराउंड रख सकते हो। एंड अगर आप थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हैं तो ट्वेंटी ई एम ए के नीचे ही रखो। एंड हो सकता है स्टॉक इसके नीचे ही ना आए एंड निकलता रहे, तो ये भी एक अप्रोच है। एंड अगर अदरवाइज दोस्तों अगर ये कल को यहाँ से करेक्शन देता है टू हंड्रेड ई एम ए पे मिलता है तो वो फिर सबसे अच्छा सेटअप रहता है। तो इस तरीके से आप इसको प्लान कर सकते हैं। एंड इस इंडस्ट्री में अगर आप देखोगे जाके इसके स्क्रीनर वेबसाइट में जाके अगर इसके आप बैलेंस शीट देखोगे तो आपको दिखाई देगा कि यहाँ पे एफ I I's की भी होल्डिंग बढ़ रही है, ठीक है। तो इसीलिए हम लोगों ने इसको पिक भी किया है। एंड साथ ही साथ इसके जो दूसरे स्टॉक्स हैं उनको देख लेते हैं तो वहाँ पे क्या हमें दिखाई दे रहा है। तो आप देखोगे कि मंथली टाइम फ्रेम में ही हम अपनी एनालिसिस रखेंगे। एंड ये सारे स्टॉक आप इनको अपनी वॉच लिस्ट में ज़रूर रखना क्योंकि इनमें मोमेंटम आ सकता है। प्लाईवुड सेक्टर से रिलेटेड ये सारे स्टॉक हैं। तो आप देखोगे कि किस तरीके से देखिए अगर रियल इस्टेट भाग रहा है तो वहाँ पे बिल्डिंग बनेगी, ठीक है, उसकी वजह से जो है आपका जो सीमेंट ईमेंट है ये सारी चीज़ें इनके प्राइसेस बढ़ रहा है। तो अब जैसे मान लीजिए बिल्डिंग बनेगी तो वहाँ पे फर्नीचर का भी काम होगा ही होगा, तो डैट मीन्स कि यहाँ पे इन सारे स्टॉक्स को भी फ़ायदा होगा। एंड वो चीज़ धीरे धीरे साइकिल में आती जा रही है। अब आप देखोगे कि इधर इसने कितनी बड़ी यहाँ पे एक रैली दी एंड ऑलमोस्ट यहाँ पे भी एक अच्छा एक पैटर्न दिख रहा है। तो अगर ये ब्रेकआउट होता है तो कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ पे भी साढ़े आठ सौ तक अभी एक नियर टर्म में जो हमें दिख रहा है यहाँ तक जा सकता है, ठीक है। एंड uh, यहाँ पे देखोगे आरएसआई भी एक सही जगह पे आ चुका है, अगर इसके ऊपर निकलता है तो ये कहीं ना कहीं एक अच्छा मोमेंटम यहाँ से पिकअप हो सकता है। तो इस वाले सेक्टर को आप सभी लोगों को ध्यान में रखना है एंड इसके स्टॉक अपनी वॉच लिस्ट में जरूर रखना। इवन देखोगे आप वीकली में भी ये सिक्सटी का अप्रॉक्स है, अगर यहाँ से ये ब्रेक दे देता है सेवन सेवन वन लेवल का तो फिर एक अच्छा आपको मोमेंटम दिखेगा। एंड स्टॉप लॉस से सिंपल वे में ट्वेंटी ई एम ए के नीचे रखो वीकली में, बस। अगर आपको ये स्टॉप लॉस बड़े रखते हैं तो सेम अप्रोच फॉलो कर लो डेली में। तो इस तरीके से आप अपनी एंट्री को प्लान कर सकते हो। एंड अभी यहाँ पे हम लोग लास्ट स्टॉक देख लेते हैं green pannel का। एंड देखिए green pannel अभी एक डाउन ट्रेंड में था एंड फाइनली स्टॉक जो है एक अच्छा यहाँ पे रिवर्सल पैटर्न बनाया, कुछ इस तरीके से आप देख पा रहे होगे। रिवर्सल पैटर्न बनाने के बाद में स्टॉक ऊपर गया। एंड देखिए इस रिवर्सल पैटर्न को भी अगर आप ध्यान से देखोगे तो आप आरएसआई की हेल्प से आप स्पॉट कर सकते थे। यहाँ पे देखो आप एक आरएसआई डाइवर्जेंस था, बुलिश डाइवर्जेंस था एंड उसके बाद में ये इसका एक बॉटम लगा। जैसे ये वाले स्विंग ब्रेक हुए स्टॉक में एक हायर लो के स्ट्रक्चर जो है हमारे बनने लगे थे, दैट मीन्स कि अब ट्रेंड आ चुका था। तो इस तरीके से कुछ एडवांस चीज़ों को आप यूज़ करके आप सही टाइम पे एक स्टॉक को पकड़ सकते हो। एंड अभी देखो स्टॉक में अच्छी तेज़ी आती जा रही है। एंड यहाँ से हम लोग देखिए ये जो स्टॉक है green pannel, ठीक है, एंड Greenply, तो इसमें क्या है दोस्तों ये एक अभी स्मॉल कैप के ही है, ठीक है। एंड century ply जो है वो आपका मिड कैप में आ जाएगा। तो ये याद रखिएगा कि जो स्मॉल कैप के स्टॉक्स हैं उसमें आप अपने हिसाब से एंट्री बनाएं, क्योंकि इनमें एक ही दिन में अच्छे खासे मूवमेंट आ जाते हैं। एंड अभी इसको वीकली में देख लेते हैं, वीकली में क्या हमें दिखाई दे रहा है। तो देखिए वीकली में भी एक टाइम पे स्टॉक ट्वेंटी फाइव रुपीज़ से आप देखोगे छः सौ ग्यारह के हाई लगा के आया, तो ये काफ़ी सरप्राइजिंग था। एंड उसके बाद में अभी देखोगे आप यहाँ पे स्टॉक खुद को होल्ड कर रहा है, ठीक है, खुद को होल्ड कर रहा है। एंड, uh, यही जैसे ही ये लेवल इन फ्यूचर निकलेगा 448, तो एक अच्छा यहाँ से आपको एक तेज़ी देखने को मिलेगा। बट अभी भी आप देखोगे स्टॉक पॉजिटिव ही है, क्योंकि यहाँ पे एक डबल बॉटम लग चुका है एंड 20 EMA को इसने फिर से अगेन एक ब्रेक दिया है। इससे पहले जो ब्रेक हुआ था उसमें फेल हुआ था एंड फिर एक ब्रेक दिया है, तो एक अच्छा यहाँ पे एक, अ, मोमेंटम गेन हो सकता है। तो इस स्टॉक को आपको याद रखना है। एंड दूसरी चीज़ मैं आपको दिखाऊं अगर ध्यान से, तो अगर हम लोग यहाँ से फिबोनाची को लें, केवल इस ट्रेंड की बात करें, ठीक है, क्योंकि ये अभी ये मंथली का ट्रेंड है इसलिए आपको लग रहा है कि बहुत ये तो 3-4 ही कैंडल है, बट ऐसा नहीं है। आप इसकी रेंज देखोगे तो ये वाली जो रेंज है दो सौ छाछठ है, ये 451, तो आप देखोगे कि इसका जो 50% का एरिया है ये भी इसने ब्रेक किया है, ठीक है। तो इसका मतलब अब ये वाला जो ट्रेंड था ये ख़राब हो चुका है, अब ये अप ट्रेंड को फॉलो कर सकता है। तो यहाँ पे भी दोस्तों आपको ध्यान रखना है। तो ये तीनों स्टॉक की एनालिसिस आपके साथ में है एंड इसको अपनी वॉच लिस्ट में जरूर रखिएगा एंड आने वाले टाइम में इन स्टॉक्स में आपको एक तेज़ी देखने को मिल सकती है। तो कैसा लगा आपको एनालिसिस जरूर बताइएगा। एंड, uh, डिस्क्लेमर में मैं आपको बता दूं कि ये मेरा एक पर्सनल व्यू था, मुझे लगा, मैंने यहाँ पे जो भी मुझे स्टडी समझ में आई मैंने आपके साथ में शेयर किया एंड कोई भी इन्वेस्टमेंट यहाँ पे मैं एडवाइजरी नहीं देता हूँ, ठीक है, जस्ट अपना व्यू रखते हैं। एंड आपका जो काम है आपके लिए थोड़ा सा हेल्प कर देता हूँ कि स्टॉक ले आता हूँ और अब आप उसमें स्टडी कर सकते हो, अपने हिसाब से उसमें डिसीजन ले सकते हो। एंड इसी सारी चीज़ों के माध्यम से, अ, मैं आपको प्राइस एक्शन भी सिखा देता हूँ। तो मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, see you, take care.